इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की जो संस्कृत यूनिवर्सिटी है JRRSU यानी कि जगत Jagadguru Ramanandacharya Sanskrit University जयपुर। तो इस यूनिवर्सिटी की किसी भी क्लास का रिज़ल्ट कैसे चेक करते हैं, या मान लीजिए कोई भी क्लास है उसका रिज़ल्ट जब जारी होता है तो इसकी जानकारी हमें कैसे मिलेगी, कहाँ पर हम देख सकते हैं कि संस्कृत यूनिवर्सिटी की किस किस क्लास का रिज़ल्ट आया है और कैसे हम रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है JRRSU result, ये लिख के आप सर्च कर लीजिएगा। तो इसके बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर देखिए एक website आएगी Rajasthan dot India result dot com. इस website का नाम आप ठीक से देख लीजिएगा। आपको इस website पे क्लिक करना है। इस website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी हम दे देंगे, तो उस लिंक पे क्लिक करके भी आप इस website पर आ सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो संस्कृत यूनिवर्सिटी है इसने जितने भी रिजल्ट अभी हाल ही में जारी किए हैं उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन सी तारीख को कौन सी क्लास का रिजल्ट जारी हुआ है। और मान लीजिए अगर आपकी क्लास का यहाँ पर आपको नाम दिखाई ना दे तो इसका मतलब साफ है कि आपकी क्लास का रिज़ल्ट अभी जारी नहीं हुआ है। जब भी रिज़ल्ट जारी होगा तो उसका नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए तेईस बारह तेईस बारह यानी कि तेईस दिसंबर को यहाँ पर बहुत सारी क्लासों के रिज़ल्ट जारी किए गए हैं संस्कृत यूनिवर्सिटी के द्वारा। ये देख सकते हैं ये क्लास है। नीचे चलते हैं, आपको नीचे और जाना है तो यहाँ पर देखिए ये रही और भी क्लासें हैं। तेईस तारीख को बहुत सी क्लासों के रिज़ल्ट यहाँ पे जारी किए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए Aacharya, बहुत सारे बच्चे जो है Aacharya कर रहे हैं, MA कर रहे हैं। तो MA प्रथम वर्ष का जो रिज़ल्ट है प्रवेश का वो यहाँ पे जारी हुआ है। रेगुलर का ये है और जो प्राइवेट स्टूडेंट है उनके लिए ये है। अभी देखिए यहाँ पर तो आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कि कौन कौन सी क्लास का आया है। मान लीजिए आपको रिज़ल्ट चेक करना हो, जैसे कि यहाँ पर अभी एक मैंने स्टूडेंट का चेक किया था, मेरे पास आया कि रिज़ल्ट कैसे चेक करना पता ही नहीं है। तो यहाँ पर जो है मान लीजिए आपकी क्लास ये है, आप MA प्रवेश में हैं और प्राइवेट स्टूडेंट आप, तो आपको अपनी क्लास पे एक बार क्लिक करना है। बीच में ऐड आए तो इसको बंद कर दीजिएगा आप। और यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है जिनके द्वारा आप अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। एक तो है रोल नंबर के द्वारा, अगर आपके पास रोल नंबर है तो रोल रोल नंबर डालिए और गो बटन पे क्लिक कीजिए, आपका रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। दूसरा तरीका है यहाँ पर नाम के द्वारा आप अपना नाम डाल के भी अपना रिज़ल्ट जो है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक नाम डालते हैं और उसका रिज़ल्ट देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने एक स्टूडेंट का नाम डाला है। अभी हम गो बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर बैक करते हैं। शायद नाम की स्पेलिंग जो है कई बार अगर एक भी अक्षर की गलती हो जाए तो रिज़ल्ट है वो नहीं आता। तो इसे में हम क्या करेंगे, अभी उस बंदे के रोल नंबर ही डाल लेते हैं और इसके बाद गो बटन पे क्लिक करते हैं।
यहाँ पर जो है वेबसाइट लोड होने में कई बार थोड़ा सा टाइम लग जाता है। अभी देखिए रिजल्ट जो है वो आ चुका है। Aacharya यानी कि MA प्रवेश का रिजल्ट है, वो भी प्राइवेट स्टूडेंट का आपकी डिटेल आएगी यहाँ पे, ठीक है। और नीचे आपके कितने नंबर आए हैं वो चीज़ आप देख सकते हैं। नीचे जाकर आप इस पेज को प्रिंट ले सकते हैं इसका, या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। एक बात तो ये रही। अभी हम एक बार बैक चलते हैं, आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर बैक चलते हैं, ठीक है। अभी देखिए ये लिस्ट <clears throat> जो है, जैसे आप लिंक पे क्लिक किया आपने तो इस प्रकार से ये लिस्ट आपके सामने ओपन हो गई। अभी मान लीजिए अगर आप कंप्यूटर में यही वेबसाइट ओपन करेंगे, जैसे कि हम अभी इसको एक बार डेस्कटॉप मोड में कर लेते हैं, तो हो सकता है कि ये पूरी की पूरी लिस्ट आपके सामने ओपन ना हो। तो ऐसे में आपको क्या करना है मैं एक बार बता देता हूँ। यहाँ तो फिलहाल देखिए पूरी लिस्ट आ रही है हमारे सामने रिजल्ट्स की, लेकिन हो सकता है आपके सामने सिर्फ इतने ही रिजल्ट शो करें। तो अगर आपको इस ये जो नीचे वाले हैं या सभी रिजल्ट देखने हो तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए आपके सामने इतने ही रिजल्ट आएंगे और यहाँ पर आपको कॉर्नर में एक मोर का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है तो आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। चलिए यहाँ पर हम करते हैं, एक बार इसको डिलीट करता हूँ मैं लिंक को, होम पेज पे चलते हैं और होम पेज से आपको बताता हूँ। यहाँ पर संस्कृत यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, ये रही नीचे नीचे, इसको हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल में तो देखिए पूरी की पूरी लिस्ट ही ओपन हो रही है। मैंने अभी कंप्यूटर में देखा था ओपन करके, तब क्या हुआ कि यहाँ पे जो है सिर्फ इतने ही रिजल्ट शो कर रहे थे और यहाँ पर एक छोटा सा मोर का ऑप्शन था, ठीक है। तो जब हम उस मोर ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये जो बाकी रिजल्ट है वो आ जाते हैं। तो आप देख लीजिएगा, अगर आपके सामने पूरी लिस्ट ओपन हो रही है तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। बाई चांस मान लीजिए सभी रिजल्ट ओपन ना हो और यहाँ पर सिर्फ चार पांच रिजल्ट ही दिखाई दे, तो नीचे की तरफ देखिएगा आपको नेक्स्ट या मोर का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है तो आपके सामने जो है सभी रिजल्ट आ जाएंगे। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.